नमस्कार मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज आप देखे हैं कि जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड में जाके एमपी पुलिस वाले बच्चों के लिए जो आंदोलन किया गया और एमपी टीटी के लिए काफ़ी आंदोलन चला, तो उसका तुरंत अपडेट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने खुद आके सब ट्वीट करके पूरी जानकारी बताई कि हमने कैसे कैसे भर्ती में क्या क्या किया है और कैसे पारदर्शिता दिखाई है। तो आप ये देख सकते हैं प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड का ट्विटर अकाउंट खुला हुआ है। इसमें आप देख लेंगे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन भोपाल, ये पीईबी, इसमें अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जस्ट ये एक घंटे पहले ही अपडेट हुआ है, यानी अभी अभी की खबर आई है। तो चलिए हम इसको आपको पूरा दिखा देते हैं। ये आप ये नोटिस जारी किया है पीईबी के द्वारा। इसमें लिखा हुआ है कि पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा जो जनवरी फरवरी 2020 में आयोजित की गई थी एवं उसका प्रथम चरण का परिणाम भी पुलिस मुख्यालय प्रदेश मध्य प्रदेश द्वारा हस्ताक्षरित नियम पुस्तिका के आधार पर ही दिनांक 24 मार्च को घोषित कर दिया गया है। फिर क्या बोला है कि 6000 पदों के विरुद्ध प्रथम चरण में पाँच गुना अर्थात लगभग तीस तीन तीस हज़ार अभ्यर्थियों की लिस्ट पुलिस विभाग को उपलब्ध कराई गई है। प्रथम चरण के रिजल्ट के आधार पर सूची उपलब्ध कराते समय यह ध्यान रखा जाता है कि रैंडम लिस्ट हो, जिससे वास्तव में यह पता नहीं लगाया जा सके मेरिट में कौन अभ्यर्थी ऊपर है और कौन नीचे है। फिर क्या कहा है कि प्रथम चरण के रिजल्ट में कट ऑफ कभी नहीं बताया जाता है और यह प्रक्रिया वर्ष 2016 एवं 17 में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में भी अपनाई गई थी। प्रथम चरण में कट ऑफ या मेरिट लिस्ट के अंक बता देने से फिजिकल टेस्ट की भी शुचिता प्रभावित होने की संभावना रहती है। लास्ट तक बताएंगे, लास्ट तक दोस्तों रुके रहेंगे तो हम आपको और ट्वीट भी दिखाएंगे जो पीबी ने खुद अपने यहाँ से करके कुछ सब कुछ क्लियर किया है। फिजिकल टेस्ट में क्वालिफाई पाए जाने के आधार पर फाइनल रिजल्ट पीईबी द्वारा निकाला जाता है, जिसमें कट ऑफ मार्क्स एवं अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त मार्क्स भी दर्शाए जाते हैं। कुछ समाचारों में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 के अभ्यर्थियों के परिणाम में कुछ अभ्यर्थियों को पहले क्वालिफाई एवं बाद में नोट not qualify अंकित होने का उल्लेख किया जा रहा है। ऐसा पीईबी बोल रहा है, कुछ विद्यार्थियों द्वारा ऐसा कहा जा रहा है। तो इस संबंध में अवगत कराया जाता है कि पीईबी द्वारा परीक्षा परिणाम एक ही बार जारी किया गया है। आवेदक स्वयं अपना ऑनलाइन अपना परिणाम देख सकते हैं। यदि उन्हें किसी भी प्रकार की कोई संख्या हो, शंका हो, तो वे समुचित साक्ष्य के साथ अपना आवेदन जो है बोर्ड कार्यालय में प्रस्तुत करें, जिससे उनके शंका का समाधान किया जा सके। फाइनल रिजल्ट वर्गवार एवं आरक्षण नियमों के आधार पर होता है। अतः पीईबी द्वारा कराई गई पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा एवं प्रथम चरण के जारी रिजल्ट में कोई शंका करने की आवश्यकता नहीं है। पीईबी यह आश्वस्त करता है कि परीक्षा नियम पुस्तिका के अनुसार पूर्ण शुचिता पूर्वक संपन्न कराई गई है एवं परिणाम भी पूर्णतः फेयर एवं पारदर्शी होंगे। ये संचालक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से नोटिस आई है। अब आपको हम, हम आपको आगे ट्वीट भी दिखाते हैं कि और क्या-क्या बोला गया है। ये पूरी नोटिस है, इसमें फिर क्या-क्या मिला है आगे। ये फिर एक ये ट्वीट ये आया है कि पीईबी यह आश्वस्त करता है कि परीक्षा नियम पुस्तिका के अनुसार पूर्ण शुचिता पूर्वक संपन्न कराई गई है एवं परिणाम भी पूर्णतः फेयर एवं पारदर्शी होगा। ये संचालक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के यहाँ से किया गया है। एक ट्वीट और क्या यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरे ट्वीट एक घंटे पहले के हैं, यानी ये अभी अभी करंट अपडेट आई हुई है।
फाइनल रिजल्ट वर्गवार एवं आरक्षण नियमों के आधार पर होता है। अतः पीईबी द्वारा कराई गई पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा एवं प्रथम चरण में जारी रिजल्ट में कोई शंका करने की आवश्यकता नहीं है। फिर क्या बोला गया है कि आवेदक स्वयं ऑनलाइन अपना परीक्षा परिणाम देख सकते हैं। यदि किसी भी प्रकार की कोई शंका है तो वे समुचित साक्ष्यों के साथ अपना आवेदन बोर्ड कार्यालय में प्रस्तुत करें, जिससे शंका का समाधान किया जा सके। यही जो अलग अलग ट्वीट है पाँच छः सात ठो, उन्हीं को पॉइंट में बना के नोटिस बना के जारी कर दिया गया है। कुछ समाचारों में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 के अभ्यर्थियों के परिणाम में कुछ अभ्यर्थियों को पहले क्वालिफाइड एवं बाद में नॉट क्वालिफाइड अंकित होने का उल्लेख किया जा रहा है। इस संबंध में अवगत कराया जाता है कि पीईबी द्वारा परीक्षा परिणाम एक ही बार जारी किया गया है। फिर क्या बोला है कि फिजिकल टेस्ट में क्वालिफाइड पाए जाने के आधार पर फाइनल रिजल्ट पीईबी द्वारा निकाला जाता है, जिसमें कट ऑफ मार्क्स एवं अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त मार्क्स भी दर्शाए जाते हैं। और उसके पहले भी क्या किए हैं कि प्रथम चरण के रिजल्ट में कट ऑफ कभी नहीं बताया जाता है। यह प्रक्रिया वर्ष 2016 एवं 17 के पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में भी अपनाई गई थी। प्रथम चरण में कट ऑफ या मेरिट लिस्ट के अंक बता देने से फिजिकल टेस्ट को भी की भी सूचना प्रभावित होने की संभावना रहती है। फिर कुछ देर पहले क्या किया गया था कि प्रथम चरण के रिजल्ट के आधार पर सूची उपलब्ध कराते समय यह ध्यान रखा जाता है कि जो रैंडम लिस्ट हो, जिससे वास्तव में यह पता नहीं लगाया जा सके कि मेरिट में कौन अभ्यर्थी ऊपर है और कौन नीचे है। फिर क्या कहा था, हम आपको एक एक ट्वीट दिखाते हैं जिससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि पीईबी ने अपने तरफ से पूरा क्लियरिफाई कर दिया है। 6000 पदों के विरुद्ध प्रथम चरण में पाँच गुना अर्थात लगभग तीस हजार अभ्यर्थियों की लिस्ट पुलिस विभाग को उपलब्ध कराई गई है। पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 जनवरी फरवरी 2022 में आयोजित की गई है एवं उसका प्रथम चरण का परिणाम भी पुलिस मुख्यालय मध्य प्रदेश द्वारा हस्ताक्षरित नियम पुस्तिका के आधार पर ही दिनांक 24 मार्च 2022 को घोषित कर दिया गया है। ये बाकी पुराने ट्वीट है 25 फरवरी के हैं, आज ये mp पुलिस वाले ये पूरे हैं, तो अच्छे से इसको समझ ले। पीईबी ने पूरा अपने अपने साइड से क्लियरफाई क्लियरिफाई कर दिया है कि जो भी रिजल्ट आया है, जो भी मतलब पूरी प्रोसेस है, उसमें पूरी पारदर्शिता निभाई गई है, उसमें कोई भी शक करने की गुंजाइश नहीं है। ना शक करें, पूरे रिजल्ट आपको मतलब जब रिजल्ट आएगा, फाइनल लिस्ट जारी होगी, तो पूरा कट ऑफ मार्क्स, आपके मार्क्स, सब कुछ आपको विधिवत बता दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।